Hello friends, good morning. 19 October 2020 आज की वीडियो है क्या अपडेट है मार्केट के ऊपर, ग्लोबल मार्केट क्या कह रही है, एशियन मार्केट क्या कह रही है, कौन से स्टॉक्स फोकस में रहने वाले हैं, रिजल्ट्स किन के आने वाले हैं, सारी बातों पे फोकस करते हैं। साथ के साथ निफ्टी बैंक निफ्टी के व्यू को देखते हैं, समझते हैं। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, साथ के साथ बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। चलते हैं यूएस मार्केट, डाउ जोन्स 112.112 पॉइंट्स की छलांग, साथ के साथ नैस्डैक में 42 पॉइंट की गिरावट। तो मार्केट की कंडीशन इनडिसिसिव, बिल्कुल एक तो भाग रहा है, एक इंडेक्स डाउन है। और अब इस लेवल पे आके देखिए प्री कोविड लेवल के आसपास, बल्कि नैस्डैक तो काफी ऊपर पहुंच चुका है, तो कहीं ना कहीं काइंड ऑफ अनसर्टेनिटी जरूर आपको देखने को मिलेगी ऐसे माहौल में। एशियन मार्केट का क्या रिएक्शन है देखिए, फिलहाल सिंगापुर निफ्टी 11,840, 11,840 के लेवल्स पे है, 68 पॉइंट का जंप यहाँ पे देखने को मिल रहा है। ये फ्राइडे की मार्केट जो यूएस की देखी थी उसके बेस पे सिंगापुर निफ्टी अभी जो है 19 अक्टूबर को स्टार्ट हो चुकी है, क्योंकि यहाँ पे सुबह जल्दी हो जाती है और यहाँ पे ये मार्केट अपने टाइम के हिसाब से ओपन होके जापान की निकेई 250 पॉइंट से ऊपर का जंप देखने को मिला। Straits Times positive, Hang Seng positive और 1% से ऊपर। तो मैं यह कहूंगा कि जापान की निकेई, हैंगसेंग, ताइवान वेटेड सबने 1% से ऊपर की छलांग यहाँ पे लगाई है। साथ के साथ मार्केट का ओवरऑल सिचुएशन, एशियन मार्केट का रिएक्शन बढ़िया पॉजिटिव देखने को मिल रहा है। इसके हिसाब से अगर आप देखोगे तो यूएस मार्केट में कोई ज़्यादा जंप नहीं था, लेकिन यहाँ एशियन मार्केट में पॉजिटिव रिएक्शन काफ़ी देखने को मिल रहा है। सिंगापुर निफ्टी देखिए फ्राइडे को अगर देखोगे सेवनटीन्थ अक्टूबर को 11,760 के लेवल थी और आज की डेट में 11,860 के आसपास का हाई इसने बनाया है, यानी कि मार्केट सुबह से एक बड़ा जंप देके थोड़ा सा करेक्शन यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो आज सुबह सुबह ही 100 पॉइंट के आसपास का इसने जंप लिया है सिंगापुर निफ्टी ने भी। चलिए ये तो रहा सिंगापुर निफ्टी एंड ऑल। अब मैं आपको लेके चलता हूँ, देखिए कंडीशन देखिए मार्केट की कैसी बनी। अगर आप फ्राइडे को देखोगे तो ऑलमोस्ट बैंक्स, फाइनेंशियल सर्विसेज दो परसेंट डेढ़ परसेंट के आसपास की तेजी, और साथ ही साथ निफ्टी मेटल सेक्टर में, कल मैंने एक मेटल सेक्टर का आपको वीडियो क्रिएट करके बताया था, मेटल सेक्टर में जो तेजी है वो काफी इंपॉर्टेंट इस टाइम पे है। और पूरे के पूरे मेटल सेक्टर का इंडेक्स के बारे में हमने बात करी थी कल के वीडियो में, अगर आपने नहीं देखा तो उसको लेटेस्ट वीडियो में आप देख सकते हो। और एक पॉजिटिविटी मेटल सेक्टर ने दी थी। अभी देखते हैं, समझते हैं बैंक निफ्टी, निफ्टी के व्यू को भी समझेंगे। उससे पहले एक नजर देखते हैं आज किन कंपनीज के नतीजे आपके सामने आएंगे। नतीजों की जब बात आ रही है तो एसीसी लिमिटेड देखिए सीधे सीधे ACC limited, bank of Maharashtra, Britannia Industries focus में रहने वाला नतीजे आपके सामने आएंगे। Century Textile, CSB bank, HDFC life insurance, L and T technology services, Rallis India, Tata Metaliks, in companies के नतीजे आपके सामने आएंगे। उसके अलावा आईआरसीटीसी का डिविडेंड भी है जो कि 10 जुलाई को अनाउंस किया गया था।
और अब मैं आपको आज के कुछ स्टॉक्स के ऊपर फोकस करते हैं। देखिए स्टॉक्स यानी कि अब सैटरडे को रिजल्ट आया था, बड़े स्टॉक्स HDFC Bank का रिजल्ट आया था, तो आज ये लाइमलाइट में रहने वाला है। बैंक ने साढ़े सात हज़ार करोड़ का प्रॉफिट यहाँ पे दिखाया था, पिछले साल के कंपैरिजन में नेट इंटरेस्ट इनकम में भी इंक्रीज दिखाया था। लेकिन एवेन्यू सुपरमार्ट की जब बात आती है तो वहाँ पे प्रॉफिट में बड़ी गिरावट देखने को मिली थी। भाई रिटेल सेगमेंट बाहर लोग कम गए तो कम खरीदारी हुई तो कम प्रॉफिट यहाँ पे हुआ। डॉक्टर रेड्डी लेबोरेटरीज की बात करें तो company and Russian direct investment fund जो है received DCGI NOD for clinical trial for Sputnik five vaccine in India. इसका क्लिनिकल ट्रायल यहाँ पे होगा, डॉक्टर रेड्डी लेबोरेटरीज के ऊपर काम कर रही है। इंडसइंड बैंक की बात करें तो आरबीआई ने लगा दिया है साढ़े चार करोड़ का झटका देखिए। और अगर कैडिला हेल्थ केयर की बात करें तो जो जाइडस कैडिला है उसको यूएस एफडीए की तरफ से अप्रूवल मिला है कोलेस्ट्रॉल की दवाई का। चलिए ये तो बहुत ही बढ़िया बात। अब पॉलीप्लेक्स, देख पॉलीप्लेक्स तो बहुत ही खतरनाक तरीके से यहाँ पे जंप किया था पिछले टाइम पे, आपने देखा होगा। और यहाँ पे मॉर्गन स्टेनली एशिया, यहाँ पे इन्होंने शेयर्स खरीदे हैं और उनका नाम आया है पॉलीप्लेक्स में, देखिए। उसके अलावा प्रेस्टीज स्टेट प्रोजेक्ट्स की बात करें तो कंपनी एक non binding letter of intent Blackstone के साथ साइन किया है कुछ एसेट्स को सेल करने के लिए। टिन प्लेट कंपनी का रिजल्ट आया, 16 करोड़ का प्रॉफिट दिखा जो कि पहले मात्र 12 करोड़ का था। रिवेन्यू में गिरावट थोड़ा सा देखने को मिली है 538 करोड़ से 531 करोड़ के आसपास। केयर रेटिंग की बात करें तो L and T investment management cut its stake in the company, देखिए 5% से 3% पे ले आए केयर रेटिंग में। और उसके अलावा इंपॉर्टेंट खबर देखते हैं और कुछ यहाँ पे है कहीं पे, ये देखिए एक्रिसिल, इसमें अबेकस ग्रोथ फंड ने यहाँ पे जो एक्वायर किया है six point five percent, four five percent का स्टेक। एचएफसीएल कल ही हमने इसकी बात करी थी, लेकिन एक बड़ी खबर यहाँ पे निकल के आ रही है। एम एन वेंचर जो कि प्रमोटर है उसमें कंपनी में 25 lakh shares open market transaction के थ्रू खरीदे हैं और अपने होल्डिंग को बढ़ाते हुए ये लगातार यहाँ पे शेयर्स खरीदे जा रहे हैं एम एन वेंचर की तरफ से। और कल हमने इसके टेक्निकल एनालिसिस पे धमाके वाली भी बात कही हुई है, देखते हैं धमाका आज होता है नहीं है होता। आईआईएफएल सिक्योरिटीज के नतीजे आपके सामने आए, 50 करोड़ का प्रॉफिट यहाँ पे दिखाया जो कि पिछले साल मात्र 24 करोड़ था, मतलब बहुत ही बढ़िया। और लिखिता इंफ्रास्ट्रक्चर इसका आईपीओ भी आया था और यहाँ पे शाह नीरज रजनीकांत ने एक लाख चौबीस हजार इक्विटी शेयर्स कंपनी में 139 के रेट पे एक्वायर किए हैं, खरीदे हैं। देखिए बहुत ही बढ़िया बात मैं कहूँगा। राउट मोबाइल की बात की जाए तो भाई यहाँ पे अभी भी खरीदारी जारी है और दिल्ली में मास्टर फंड ने यहाँ पे और शेयर्स खरीदे हैं सिक्स नाइन्टी फोर के रेट के आसपास, सिक्स एटी सेवन के रेट के आसपास। देखिए लगातार खरीदारी राउट मोबाइल में। एच एस I L की बात की जाए तो 5.5 लाख इक्विटी शेयर्स खरीदे गए हैं 72 के रेट पे। रिलायंस इंडस्ट्रीज की बात की जाए तो यहाँ पर रिटेल का जो पैसा था वो आ चुका है 5500 करोड़ जी आई सी की तरफ से। देखिए एस आर एफ की बात की जाए, एस आर एफ बड़ा जंप आपने जरूर देखा होगा, धमाके से पहले आपको अपडेट कर दिया था, लेकिन फिलहाल क्यूआईपी का कंप्लीशन साढ़े सात सौ करोड़ का वो कंपनी ने पूरा कर लिया है एसआरएफ ने। तो इस तरीके से देखिए अपडेट चलती है। इन्फोसिस की अगर बात की जाए, देखिए अब शेयर होल्डिंग पैटर्न भी सामने निकल के आ रहे हैं। इन्फोसिस में देखिए म्यूचुअल फंड की होल्डिंग थोड़ा बहुत यहाँ पे बढ़ी हुई देखने को मिल रही है। टाटा कम्युनिकेशंस का रिजल्ट आया था, उसने 384 करोड़ का प्रॉफिट दिखाया, जो कि बढ़िया जंप यहाँ पे प्रॉफिटेबिलिटी में देखने को मिल रहा है। रेवेन्यू में भी जंप देखने को मिल रहा है। और अगर मैं जी लर्न की बात करूं, देखिए जी लर्न 58 लाख शेयर्स जो थे यहाँ पे promoter entity Asian satellite broadcast, देखिए यहाँ पे इन्होंने जो गिरवी रखे हुए शेयर्स थे उसको इन्वोक कर लिया है। बहुत ही इंपॉर्टेंट बात। बजाज कंज्यूमर का रिजल्ट है 56 करोड़ का प्रॉफिट, जो कि लास्ट टाइम पे भी इतना ही था। चलिए ये अपडेट आपने देखी। अब हम चलते हैं आपको दिखाते हैं निफ्टी बैंक निफ्टी के व्यू को समझने की कोशिश करते हैं। देखिए निफ्टी बैंक निफ्टी का व्यू सीधे लेके चलता हूं आपको चार्ट के ऊपर। सबसे पहले निफ्टी को समझने की कोशिश करेंगे। निफ्टी के चार्ट को देखिए ध्यान से। आपको मंथली पे लग रहा होगा भाई सेकंड करेक्शन आई थी, आप खाली अब प्राइस के हिसाब से नहीं देखिए ये तेजी और हल्की सी करेक्शन, आपको ये करेक्शन दिख नहीं रही होगी, लेकिन आरएसआई पे आप भांप सकते हो इस करेक्शन को बहुत ही जल्दी। करेक्शन रिजॉल्व और तेजी, फिर से एक छोटी करेक्शन जरूर आई, लेकिन आरएसआई पे भाप सकते हो इस करेक्शन को, और ये इंपल्स स्टार्ट फिर से तेजी। अब आपको कह रही तो जाएगा ऑल टाइम हाई पे, यानी कि 12,400 के लेवल पे जाएगा। देखिए करेक्शन की एक रिक्वायरमेंट थी, वो हमारे पास आई, करेक्शन रिजॉल्व हुई, फिर से भाग रहा है। और इस वीक की कैंडल, लास्ट वीक की जो कैंडल है वो थोड़ा सा ये मान के चलिए बड़ी कैंडल के बाद छोटी कैंडल का कॉन्सेप्ट है। क्या ये रिजॉल्व होगी? देखिए क्या ये रिजॉल्व होगी? अगर रिजॉल्व होती है तो मुझे लगता है कि ऑल टाइम हाई के नियर जाने की पूरी पूरी कोशिश यहाँ पे रहेगी, अगर ये जल्दी से जल्दी रिजॉल्व होती है तो इम्पोर्टेंट। फिलहाल आरएसआई पे आपको थोड़ा सा मैं कहूँगा कंसर्निंग एक बियरिश जॉइंट जरूर बना है, इसको पॉजिटिविटी इस वीक में स्टार्ट होना पड़ेगा ऊपर भागने के लिए। अब छोटे टाइम फ्रेम पे, छोटे टाइम फ्रेम पे थर्सडे की कैंडल बहुत ही खतरनाक कैंडल थी, और ये कैंडल इग्नोर करने वाली कैंडल नहीं है, ये नोट करने वाली कैंडल है। ये देखिए ये कैंडल, इस कैंडल को आप नोट कीजिए और उसके बाद तीन कैंडल्स आपने लास्ट टाइम पे देखी थी और यहाँ पे अभी एक कैंडल बन चुकी है। तो मुझे लगता है अगर एक दो दिन और यहाँ पे तेजी आती है फिर से डाउन साइड सोचने के लिए, देखिए अभी यहाँ पे आरएसआई 55 के आसपास, अगर 60 65 के आसपास फिर से अगर डाउन साइड जर्नी स्टार्ट कर सकता है, तो कभी भी ऐसा नहीं कि आपका एक छोटी, अगर आप ओवरऑल पिक्चर इसको देखोगे तो बड़े झटके, ये बहुत बड़ा झटका है। इस बड़े झटके के बाद थोड़ा सा हॉल्ट, थोड़ा सा कंसोलिडेशन इंपॉर्टेंट होता है, तो एक दिन का हॉल्ट, इसलिए इसका जस्ट एग्जांपल आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। और उसके बाद फिर डाउन साइड जर्नी स्टार्ट हो सकती है, तो इसलिए थोड़ा सा मैं कहूँगा केयर की जरूरत यहाँ पे है। बैंक निफ्टी के ऊपर चलते हैं। बैंक निफ्टी अगर वीकनेस बनी रही तो हमें बियरिश क्रॉस मंथली पे देखने को मिलेगा। फिलहाल तीन कैंडल बिल्कुल सिमिलर सिचुएशन वाली बनती हुई आपको दिख रही है, पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव। और जरा वीकली चार्ट को देखिए, बैंक निफ्टी को वहीं से झटका मिला जहां से लास्ट टाइम पे मिला था। आ, ये मैं कहूंगा इस एरिया में देखिए बिल्कुल। लेकिन अब एक एक बार ध्यान दीजिए, जैसे निफ्टी का व्यू था बड़ी कैंडल के बाद छोटी कैंडल, वैसी बैंक निफ्टी पे भी बनता हुआ दिख रहा है। बट इसका रिजॉल्व होना जरूरी है। अब इसका रिजॉल्यूशन को हम छोटे टाइम फ्रेम पे देखेंगे, क्या ये रिजॉल्व होकर अगली रैली आई? देखिए एक बात ध्यान रखें, निफ्टी आपको भागा, लेकिन बैंक निफ्टी के शेयर्स में HDFC Bank को छोड़ के बाकी शेयर ने उस तरीके की मजबूती नहीं दिखाई, इसीलिए बैंक निफ्टी का चार्ट अभी आपको काफी वीक देखने को मिल रहा है। और कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि अगला जो मेजर एरिया है ना, वो बैंक के शेयर्स का है। बैंक के शेयर्स पे पूरा दारोमदार रहने वाला है, जो निफ्टी को 12,400 के लेवल को पार करवा सकते हैं अगर बैंक्स के शेयर भागते हैं तो। लेकिन बैंक्स के शेयर में थोड़ा सा वीकनेस है, लेकिन अगर भागते हैं तो वही मेजर फोकस्ड एरिया रहने वाला है, क्योंकि इनके ऊपर बहुत ही बड़ा कंट्रीब्यूशन रहता है। बहुत शेयर भाग चुके हैं, लेकिन बैंक निफ्टी के ऊपर अगला दारोमदार देखते हैं। बड़ी कैंडल छोटी कैंडल, जैसे मैं बात कर रहा था कि इसका रिजॉल्व होना, ये पांच दिन जरूर करेक्शन के रहे, लेकिन इनका रिजॉल्व होना जरूरी है। जैसे ये रिजॉल्व होंगे तो आपको पॉजिटिविटी देखने को मिलेगी। सेकेंडली, अगर ये रिजॉल्व नहीं होते और डाउन साइड का मोमेंटम आपको देखने को मिलता है, जैसे कि ऑलरेडी क्रॉस बन चुका है, एक्सपेक्टेशन हमारी यही रहती है इसमें कि ट्वेंटी या फिफ्टी के नियर या फिफ्टी से थोड़ा नीचे इसके आसपास आए, तो आप आर एस आई को देखते देखिए, lower high lower low already बन चुका है, और थोड़ा सा और जंप करके एक आध दिन करके अगर ये डाउन साइड मोशन देता है तो आपको शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी भी देखने को मिलेगी। तो फिलहाल वाइंड अप करता हूँ उस वीडियो को, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में जरूर आया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। Thank you, thank you for watching the video.